हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका एक और नई वीडियो में। दोस्तों आज की वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि आप अपना नया जन आधार कार्ड कैसे बनवा सकते हैं। अगर आप नया जन आधार कार्ड बनवाते हैं तो आपको ये 10 बड़े फ़ायदे सरकार की तरफ से दिए जाएंगे और मैं आपको बताऊंगा कि सबसे ज़्यादा जो है आप जन आधार कार्ड से सरकार जो है आपको लोन वगैरह देती है। नए जन आधार कार्ड पर सबसे ज़्यादा फ़ायदा देने वाली कौन सी वो 10 योजना है जिनको आप अगर नया जन आधार कार्ड बनवाते हैं तो उन योजनाओं के लिए आप पात्र होने वाले। नए जन आधार कार्ड के 10 फायदे मैं आपको बताने वाला हूं और कैसे आप इसका ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं, क्या प्रोसेस रहता है, डॉक्यूमेंट, सारी जानकारी मैं आपको बताने वाला हूं कि आपका जन आधार कार्ड नया कैसे बनेगा। तो सबसे पहले बात कर लें कि इसमें जन आधार कार्ड बनवाने के लिए आप राजस्थान के मूल निवासी होने चाहिए, राजस्थान में आप रहने चाहिए, सभी का आपका जन आधार कार्ड बन जाएगा। इसमें आपको बता दें 18 वर्ष या उससे अधिक की जो है महिला मुखिया बन सकती है। 18 वर्ष से अधिक महिला मुखिया नहीं है तो 21 वर्ष का जो पुरुष है उसको आप मुखिया बना सकते हैं। अगर परिवार में कोई भी महिला नहीं है तो 21 वर्ष का जो है पुरुष की आयु होनी चाहिए, वो मुखिया बन सकता है। आपको बता दें कि महिला मुखिया की आयु जो है 18 वर्ष से अधिक होनी चाहिए मुखिया बनाने के लिए। अब बात कर लेते हैं कि इसमें डॉक्यूमेंट्स आपको क्या क्या चाहिए। मुखिया के लिए अगर मैं दस्तावेज की बात कर लूँ तो आपके पास आधार कार्ड होना चाहिए, बैंक खाते की पासबुक, पासपोर्ट साइज फोटो, आय प्रमाण पत्र और अगर आप जो है एससी या एसटी कैटेगरी के तो आपको जाति प्रमाण पत्र भी अपलोड करना पड़ेगा। आप बता दें कि आप किसी भी नज़दीकी ई मित्र केंद्र पर जाकर इसका आवेदन कर सकते हैं। साथ ही साथ अगली वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आप घर बैठे इसका खुद आप जन आधार कार्ड कैसे बनवा बना सकते हैं, अपने मोबाइल या लैपटॉप से आप जन आधार कार्ड के लिए कैसे घर बैठे आवेदन कर सकते हैं, उसके लिए नेक्स्ट वीडियो जल्दी ही आने वाली है। तो आप किसी भी नज़दीकी ई मित्र केंद्र पर जाएँ, अपने आधार कार्ड, बैंक खाता, पासबुक, आय प्रमाण पत्र, राशन कार्ड, एक मोबाइल नंबर चालू जो है ये डॉक्यूमेंट्स आप लेकर जाएँ और वहाँ पर आप जन आधार कार्ड बनवा सकते हैं। आप बात कर लें सदस्यों के लिए आपके पास क्या डॉक्यूमेंट्स होने चाहिए, तो मैंने मुखिया के बता दिया आपको। आधार कार्ड या जन्म जन्म प्रमाण पत्र आपके पास होना चाहिए, एक पासपोर्ट साइज फोटो होनी चाहिए और आय जो है सभी की में जो है अपलोड की जाएगी। साथ ही साथ उनके में भी आप बैंक अकाउंट जुड़वा सकते हैं, किसी के पास पासपोर्ट है, पहचान पत्र है, उसके भी नंबर आप डलवा सकते हैं, सभी चीज़ें वहाँ पर डलवा सकते हैं, मोबाइल नंबर अपडेट करवा सकते हैं, जो भी आप अपडेट करवाना चाहें वो जन आधार कार्ड में आप डलवा सकते हैं। अब मैं बात कर लेता हूं कि जैसा कि आपको नया जन आधार, अगर आपका पहला जन आधार कार्ड बना हुआ है, किसी में आप जुड़े हुए हैं तो कैसे अलग बनता है। देखिए अगर मान लीजिए एक जन आधार कार्ड में दो महिलाएं हैं और एक महिला की उम्र जो है 18 साल से ज़्यादा है, तो उस महिला के नाम को पहले आप डिलीट करवाइए, उसके नाम से जो है आप नया जन आधार कार्ड बनवा सकते हैं। उसके बाद जो भी बाकी सदस्य हैं उसमें जो ट्रांसफ़र हो सकते हो जाएंगे, ट्रांसफ़र हो जाएंगे। जैसे मान लीजिए एक जन आधार कार्ड में सास को मुखिया बना रखा है, अगर बहू जो है उसका परिवार अलग रह रहा है, अलग राशन कार्ड बनवा लिया है, तो वो जो अलग जन आधार कार्ड बनवा सकते हैं। उसके लिए सबसे पहले जो महिला मुखिया बनने लायक महिला है उसका नाम वहाँ से आप डिलीट करवाएंगे और नया जन आधार कार्ड के लिए आवेदन करेंगे। उसके बाद जो बाकी सदस्य उसके पति बच्चे जो है उसमें आप ट्रांसफ़र करवा के एडिटिंग करवा सकेंगे। अब अगर आप जन आधार कार्ड अलग बनवाते हैं या नया जन आधार कार्ड बनवाते हैं तो उसके आपको फ़ायदे क्या होने वाले हैं। देखिए दस बड़े फ़ायदे बताता हूँ मेरे को। सबसे पहले तो आपको जो है अगर आप बीपीएल या उज्ज्वला योजना से जुड़े हुए हैं तो आपको पाँच सौ रुपये में गैस सिलेंडर मिल जाएगा। चिरंजीवी स्वास्थ्य बीमा योजना पच्चीस लाख का आपको अलग मिलेगा। चिरंजीवी दुर्घटना बीमा योजना दस लाख रुपए का आपको अलग मिलेगा। फ्री राशन मिलेगा आपको। अन्नपूर्णा फूड किट मिलेगी जिसमें आपको तेल, चीनी, नमक आदि जो है फ्री दिए जाएंगे। ये इस योजना पर फुल वीडियो चैनल पर अपलोड है तो आप जाके देख सकते हैं। साथ ही साथ आपको घरेलू बिजली फ्री मिलेगी सौ यूनिट तक, दो हज़ार अगर आप किसान हैं तो दो हज़ार यूनिट आपको जो है किसानों के लिए बिजली फ्री दी जाएगी। कामधेनु पशु बीमा योजना आपको जो है पशुओं का बीमा मिलेगा, एक पशु पर चालीस हज़ार रुपये तक का बीमा मिलेगा। पशु लोन आप ले सकते हैं। साथ ही साथ आपको बता दूं दो लाख रुपए तक का लोन भी बिना ब्याज के आप ले सकते हैं कारोबार शुरू करने के लिए। इस पर भी फुल डिटेल वीडियो चैनल पर अपलोड है तो आप वो भी जाकर देख सकते हैं। तो ऐसे कुछ बड़े फायदे हैं जो अगर आप जन आधार कार्ड नया बनवाते हैं उनको भी ये फायदे मिलेंगे, या जो अलग जन आधार कार्ड बनवाते हैं उनको ये अलग फायदे मिलेंगे। दो जन आधार कार्ड पे दो अलग अलग फायदे आपको मिलेंगे और जो भी नए जन आधार कार्ड बनवाएंगे उन सभी को जो है ये फायदे मिलने वाले हैं। नेक्स्ट वीडियो में जैसा कि मैंने आपको बताया, मैं आपको बताऊंगा कि आप जो है घर बैठे अपना जन आधार कार्ड कैसे बना सकेंगे। पूरी जानकारी मैं आपको वीडियो में दूंगा और आप कैसे चेक कर पाएंगे कि आपके जन आधार कार्ड से आपको कौन-कौन सी योजनाओं का लाभ मिल सकता है, वो नेक्स्ट वीडियो में आपको बताएंगे। तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, बेल नोटिफिकेशन ऑन करना ना भूलें, वीडियो का ज़्यादा से ज़्यादा शेयर और लाइक ज़रूर करें।